फ्रेंड्स आप देख रहे हैं भव्या हेल्थ केर तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मिल सके हमारी वीडिय सबसे पहले हलो एवरिवन वेलकम टू भव्या हेल्थ क्या और मैं हूँ आपकी दोस्त भव्या तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी इन्हें खाने के बाद भूल के भी आपको नहीं पीना चाहिए दूद इससे हो सकते हैं कई सारे साइड इफेक् खाना खाने के बाद आपको किन चीजों के साथ दूद को नहीं पीना चाहिए दूद हमारी सेहत के लिए एक वर्दान है एक गलास दूद में सेहत के लिए कई तरह के पौश्टिक तत्व छुपे होते हैं दूद पीने के वैसे तो अंगिनत फायदे आपने सुने ही होगे हम में से कई लोगों की सुबा दूद के बिना नहीं होती है दूद पीना सेहत के लिए बेहदी फायदे मन्द होता है देकिन कुछ चीजों के साथ दूद का सेवन आपकी सेहत के लिए घा तक हो सकता है कई लोगों को इस बारे में मालूम नहीं है इसलिए दूद के साथ गलत चीजों का सेवन वो कर लेते हैं पर इससे आपको कई तरह के side effects हो सकते हैं तो चलिए जान लेते हैं हमारे इस वीटियो में अगर आपने डिनर में उड़त की दाल खाई है तो रात को सोते समय दूद को पीने से बचे इन दोनों का combination स्वास्ते संबंदी कई परिशानियों का कारण बन सकता है कुछ लोगों को रात को दूद पी करी सोने की आदत होती है ऐसे लोगों को दाल खाने के बाद दूद पीने के बीच में कम से कम दो घंटे का अंतराल जरूर रखना चाहिए कई लोगों को नाश्ते में दूद पीने की आदत होती है ऐसे में ध्यान रखे अगर आप नाश्टे में कुछ नमक वाला खा रहे हैं तो इसके बाद या साथ में दूद को बिल्कुल भी नहीं पिए ऐसा करना आपकी सेहत पर बुरा असर डाल सकता है दूद के साथ आपको गाजर, शकरकंत, आलू, तेल, दही, नारियल, लस्टन जैसी चीजों का भी सेवन नहीं करना चाहिए और फिर भी यदि इन चीजों का आप सेवन करना चाहते हैं तो खाने से पहले या खाने के दो घंटों के अंतराल में जरूर रखें दूद की तासीर ठंडी होती है इसलिए इसे किसी भी गरम चीज के साथ नहीं पीना चाहिए यह भी जान लें कि मचली के साथ दूद भूल कर भी आप नहीं पिए क्योंकि मचली की तासीर काफी गरम होती है जो कि आपकी सेहत के लिए काफी नुकसान दे हो सकता है दूद पीने से पहले और बाद में या फिर साथ में कुछ फल आपको नहीं खाने चाहिए अगर आप इसके साथ संत्रा, अनानास जैसे खटे फलों का सेवन करते हैं तो ये आपकी सेहत के लिए हानी कारक हो सकता है इनका साथ में सेवन करने से खाना आपका सही से नहीं बचता और उल्टी की संभावना भी रहती है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने जाना कि दूद के साथ आपको इन चीज़ों का सेवन बिलकुल भी नहीं करना चाहिए इससे आपकी सेहत को कई सारे नुकसान हो सकते है अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो इसे अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करें और हमारे चानल भव्या हेल्ट केर को आज भी सब्सक्राइब कीजिए तil then be healthy, be happy and be fit